हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आज के इस सेशन में आप सभी का। आज के इस सत्र में हम स्टार्ट करते हैं फिजिक्स का एक बहुत ही important topic Fortin's barometer, of course by doctor Kalpana Singh. हम और आप आज इस श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं। पिछले वीडियो में आपने प्रेशर के बारे में जाना और वहां हमने simple Barometer और मैनोमीटर के बारे में भी जाना। Fortin's Barometer हम आज के सेशन में जानेंगे कि क्या construction कैसा होगा Fortin's Barometer का और किस तरीके से Fortin's Barometer वर्क करता है। फ्रेंड्स, simple Barometer जब हमने देखा तो वहां हम ये भी ऑब्जर्व करते हैं कि simple Barometer में कुछ ऐसे Demerits हैं, कुछ ऐसी कमियां हैं कि अगर उन्हें रिमूव कर दिया जाए तो एक बेटर बैरोमीटर हमें मिल सकता है प्रेशर मेजरमेंट के लिए, एटमॉस्फेरिक प्रेशर के मेजरमेंट के लिए। Simple Barometer का यूज हमने किया एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करने के लिए। अब हम देखते हैं कि क्या ऐसे Demerits हैं जिन्हें हम रिमूव कर सकते हैं और एक बेटर बैरोमीटर तैयार कर सकते हैं, क्योंकि Fortin's Barometer इसी प्रोसेस से तैयार किया गया एक बैरोमीटर है। Simple Barometer के Demerits को धीरे-धीरे करके रिमूव कर दिया गया और हमें एक नया बैरोमीटर मिल गया, Fortin's barometer. So the Fortin's barometer was designed to remove the demerits of the simple barometer, यानी simple Barometer के कमियों को दूर करने के लिए हमने डिजाइन किया Fortin's Barometer. तो कैसे हम Fortin's Barometer को डिजाइन कर सके, इसके लिए सबसे पहले तो हमें यही जान लेना चाहिए कि कौन-कौन सी कमियां हैं simple Barometer में जिन्हें हम रिमूव कर सकते हैं और Fortin's Barometer को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज तो आप ये जानते हैं कि simple Barometer में ये जो ग्लास की ट्यूब जिसे हम इन्वर्टेड खड़ा करते हैं, उल्टा खड़ा करते हैं मरकरी से भरे टब में, ये ग्लास का बना हुआ है और इसे किसी भी तरीके का कोई प्रोटेक्शन यहाँ पे नहीं मिला हुआ है। So the first point of demerit is there is no proper protection for a glass apparatus. जो ग्लास का बना हुआ एपरेटस है, ग्लास की ट्यूब है, उसे कोई भी प्रोटेक्शन नहीं है। और जब प्रोटेक्टेड नहीं है हमारा डिवाइस तो जाहिर सी बात है वो पोर्टेबल भी नहीं होगा, उसे हम आसानी से एक जगह से दूसरे जगह तक नहीं ले जा सकते हैं। इसलिए दूसरी इसकी डीमेरिट हमने यहाँ पे ली है, the portability of simple barometer is inconvenient, यानी हम आसानी से इसे एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर नहीं कर सकते।
तीसरा पॉइंट जो हमने यहाँ पे लिया है friends as a demerit of simple barometer, वो देखिए कि simple Barometer में हमें ये हाइट मेजर करना होता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर के लिए, क्योंकि atmospheric pressure P A is equal to H rho G, ये हमने लिया था। रो डेंसिटी ऑफ मरकरी है, स्मॉल जी आप जानते हैं, एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी, और एच ये हाइट है मरकरी कॉलम की जो हमें मेजर करनी होती है। तो हाइट मेजरमेंट के लिए हमें एक स्केल चाहिए, लेकिन इस डिवाइस के साथ में कोई भी फिक्स स्केल नहीं है, हमें अलग से स्केल का यूज करना पड़ता है। तो ये भी इसकी एक डीमेरिट हो जाती है, there is no fix scale with glass tube in simple barometer. और फ्रेंड्स यहाँ जो मैंने लास्ट डीमेरिट लिया हुआ है वो last and fourth and last demerit क्या है कि आप देख सकते हैं कि जिस टब में हमने ग्लास ट्यूब को इन्वर्टेड उल्टा करके खड़ा किया हुआ है, उस टब में मरकरी का ये जो लेवल है, एक्सटर्नल सरफेस है, इसे हमने कवर नहीं किया है किसी भी तरीके से, तो इस कारण बाहर से कोई भी अनवांटेड मटेरियल इस मरकरी में जाकर मिल सकते हैं और इसे कंटामिनेट कर सकते हैं। That means the outer surface of the mercury in the tub is open, hence there is a chance for contamination of the mercury. यानी यहाँ मरकरी प्रदूषित हो सकती है, बाहर से कोई भी अनवांटेड मटेरियल इसमें आकर के मिल सकते हैं, जिससे हमें जो हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर करेंगे वो सही नहीं मिलेगा, ऐसे चांस बन जाते हैं। तो अगर इन चारों जो हमने यहाँ पे Demerits डिस्कस की हैं, अगर एक एक करके हम इन्हें रिमूव करते जाते हैं तो हमें इस simple Barometer से ही Fortin's Barometer मिल जाता है। तो आइए हम देखते हैं हम किस तरीके से Fortin's Barometer construct कर सकते हैं, यानी construction of Fortin's Barometer क्या होगा। तो फ्रेंड्स सबसे पहला तो जिस तरीके से हमें simple Barometer में एक ग्लास की ट्यूब हमने यूज किया था, बिल्कुल उसी तरीके से यहाँ पे Fortin's Barometer में भी हम ग्लास की ट्यूब यूज करेंगे, जिसे हम मरकरी से पूरा भर लेते हैं। बिल्कुल वैसे ही जैसे पिछले वीडियो में आपने simple Barometer में देखा था कि ग्लास की ट्यूब आप लेते हैं, इसे पूरा मरकरी से भर देते हैं और फिर इसके ओपन एंड को अपने थंब से आपने ढक दिया था, इसे उल्टा किया और उसके बाद आप उसे एक मरकरी से भरे हुए टब में उल्टा खड़ा कर देते हैं, इन्वर्टेड कंडीशन में उसे सेट कर देते हैं और धीरे से अपने थंब को हटा लेते हैं।
वही काम Fortin's Barometer में भी करना है। यहाँ आप डायग्राम में देख पा रहे हैं फ्रेंड्स, ये डायग्राम आपको दिखाया गया है। यहाँ पे मैंने इन्वर्टेड ग्लास ट्यूब आपको शो कर रखी है। ऑफ कोर्स जब हम इसमें मरकरी फिल करेंगे तो पहले ये सीधा ही होगा, उसके बाद इसके ओपन एंड को किसी तरीके से आप कवर करके फिर उल्टा करेंगे, जिससे हम इसे, अ, किसी, अ, मरकरी से भरे हुए वेसल में जाकर के सेट कर सकें। यहाँ एक एंड क्लोज है और दूसरा एंड इसका ओपन एंड है, एक क्लोज एंड एक ओपन एंड, जैसा कि simple Barometer में भी ग्लास ट्यूब में था। ऑफ कोर्स इसकी हाइट हमें 85 से 90 सेंटीमीटर के बीच रखनी है, लगभग इतना हमें रखना है, क्योंकि 76 सेंटीमीटर ऑफ मरकरी के स्टैंडर्ड, अ, जो है एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजरमेंट करते समय हाइट हमें मिलती है मरकरी कॉलम की, लेकिन कई बार थोड़ा सा बढ़ जाता है एटमॉस्फेरिक प्रेशर, उस कंडीशन में हमें थोड़ा ज़्यादा लंबाई, लेंथ की, ज़्यादा लंबाई की ग्लास ट्यूब की ज़रूरत पड़ सकती है और इस वजह से हम इसकी लेंथ 85 से 90 सेंटीमीटर तक रखते हैं। वन एंड पे ओपन एंड वन एंड पे क्लोज्ड हमें ग्लास ट्यूब लेनी है और उस ग्लास ट्यूब को पूरा हमें मरकरी से फिल कर देना है। और बिल्कुल जैसे ही simple Barometer में हम इस ग्लास ट्यूब को इन्वर्टेड कंडीशन में एक वेसल के अंदर, जो वो वेसल भी मरकरी से पूरा भरा हुआ है, एक टब का फॉर्म जो होता है उसमें इन्वर्टेड करके इसे खड़ा कर देना है। अब यहाँ देखिए हम छोटा सा डिफरेंस करते जा रहे हैं। जो simple Barometer में हमने टब लिया था वो नॉर्मल टब था और नॉर्मल टब में हमने इन्वर्टेड कंडीशन में ट्यूब को खड़ा किया था। ट्यूब भी मरकरी से पूरी भर लिया था पहले और इस टब में भी मरकरी ले रखी थी, जिसकी वजह से आपको ये स्ट्रक्चर मिलता है simple Barometer का। और दोनों में डिफरेंस हमने क्या रखा कि वहाँ ये जो हमने टब लिया था वो, अ, ग्लास का या मेटालिक टब पूरा सॉलिड है, लेकिन यहाँ जो हम वेसल यानी टब की जगह जो हम बर्तन यूज कर रहे हैं उसमें वो ग्लास का एक वेसल है और उसके साथ में एक लेदर बैग कनेक्टेड है, यानी उसका ये देखिए नीचे वाला जो पोर्शन है ये लेदर बैग यहाँ पे कनेक्ट कर दिया गया है, जिससे इस ग्लास वेसल में जिसके साथ हमने लेदर बैग कनेक्ट कर रखा है इसमें थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी आ जाती है, यानी इसके साइज को हम एडजस्ट कर पाएँगे और कैसे एडजस्ट करेंगे वो अभी आप आगे देख पाएँगे। So this mercury filled tube is kept inverted in a glass vessel fitted with a leather bag. एक लेदर बैग से फिट, लेदर बैग जिसमें फिट किया है उस ग्लास वेसल में हम मरकरी से भरी हुई ग्लास ट्यूब को उल्टा करके खड़ा कर देते हैं। And this leather bag serves the purpose of mercury filled tub. ये जो, अ, बैग हमने लिया हुआ है, this bag serves the purpose of mercury filled tub of simple Barometer. ये जो हमने वेसल लिया है ग्लास का जिसमें बैग फिटेड है, तो ये अरेंजमेंट ही उस टब का काम करता है जो simple Barometer में हमने टब लिया था। तो फ्रेंड्स इतना अरेंजमेंट हमने कर लिया। अब अगला स्टेप हमारा रह जाता है कि इस ग्लास का जो बना हुआ हमारा डिवाइस है उसको हम प्रोटेक्शन कैसे दें। तो इस डीमेरिट जो थी simple Barometer की उसको रिमूव करने के लिए हमने क्या तरीका निकाला कि पूरे अरेंजमेंट को हम एक ब्रास के कंटेनर में रख देते हैं, यानी ब्रास का बना हुआ एक केस होगा। आप चारों तरफ से इसमें देख पा रहे होंगे आप कि इसको हमने एक ब्रास केस के अंदर जो ग्लास का सिस्टम बना हुआ है उसको रख दिया। So to give protection to this glass arrangement, this arrangement यानी ग्लास का जो अरेंजमेंट है is enclosed in a brass case. तो ब्रास जो कि मेटालिक केस है उसके अंदर हमने इस ग्लास के अरेंजमेंट को पूरा रख दिया है। This brass case protects the glass device. आप देख पा रहे हैं यहाँ पे फ्रेंड्स कि ब्रास का केस है उसके अंदर हमने ग्लास से बना हुआ डिवाइस रख दिया है, जिससे वो ग्लास का जो डिवाइस है वो प्रोटेक्टेड हो जाता है। तो इस तरीके से हमने प्रोटेक्शन भी दे दिया इस डिवाइस को। अब हम इसके आगे चलते हैं। हमारा नेक्स्ट जो स्टेप था वो वहाँ हमें simple Barometer में एक बाहर से स्केल यूज करनी पड़ती थी मरकरी कॉलम के हाइट को मेजर करने के लिए, लेकिन यहाँ हम एक फिक्स्ड स्केल यूज करने जा रहे हैं, यानी जो ब्रास का हमने केस यूज किया उसी केस में हम, अ, पैरेलल जो हमारी ग्लास ट्यूब है उसके पैरेलल एक मेन स्केल फिट कर देंगे जिसमें मिलीमीटर के डिवीजन्स हम बना देते हैं। आप डायग्राम में देख पा रहे हैं कि जो ब्रास का केस है उसी में हमने मेन स्केल को फिट कर दिया है और यही हमने यहाँ मेंशन किया। As we are going to provide a fixed scale, so we need to adjust the mercury level. अच्छा, यहाँ हमने मेन स्केल तो दे दिया है साथ में, लेकिन जब हम फिक्स स्केल यूज करते हैं फ्रेंड्स, जरा हम पीछे के डायग्राम पर चलते हैं जहाँ हमने simple Barometer को यूज किया है। तो फ्रेंड्स यहाँ आप देखिए कि ये एच हाइट हमें मेजर करनी है और जब ये एच हाइट हमें मेजर करनी है तो हमें स्केल को कहाँ सेट करना है, हमें स्केल को इस लेवल पर सेट करना है, यानी स्केल का जीरो जो टब में मरकरी का लेवल है वहां पर सेट होना चाहिए। जो हम बाहर से स्केल लगाएंगे मरकरी कॉलम के हाइट को मेजर करने के लिए, उस स्केल का जीरो टब में जो मरकरी का लेवल है यहाँ होना चाहिए, जिससे इसके ऊपर की हाइट हम ये मेजर कर पाएं। यानी जो स्केल है उसे हमेशा इस टब के मरकरी लेवल पर उसका जीरो सेट रहना चाहिए। अब अगर हम बैरोमीटर बना रहे हैं, Fortin's Barometer, जहां हमने प्रोटेक्शन दे दिया ग्लास डिवाइस को और उसके साथ हम एक फिक्स्ड स्केल यूज करने जा रहे हैं, तो फ्रेंड्स फिक्स्ड स्केल यूज करने के लिए चूंकि स्केल को यहाँ फिक्स कर दिया, simple Barometer में स्केल फिक्स नहीं था, हम जहां पर भी टब की मरकरी का लेवल था वहां से स्केल को लगा के ऊपर की हाइट मेजर कर पा रहे थे। लेकिन यहाँ चूंकि हमने स्केल को फिक्स कर दिया है, यानी स्केल जीरो अगर स्केल का हम कहें इस पॉइंट पर है जो कि फिक्स है। अब अगर किसी भी कारण से, जो कि अभी आप आगे समझ पाएंगे, टब की मरकरी का लेवल यानी ये वाला लेवल जो है अगर ऊपर या नीचे हो जाए तो मेन स्केल का जीरो से वो हट जाएगा और उस कंडीशन में हमें यहाँ हाइट मेजर करने में मुश्किल आएगी क्योंकि हम जीरो से रीडिंग लेना शुरू करेंगे। लेकिन अगर ये लेवल जीरो से हट के मान लीजिए यहाँ आ गया, अब जीरो तो यहाँ था तो रीडिंग तो एक्चुअली हमने यहाँ से यहाँ तक की ले ली, तो ये वाली हाइट का पोर्शन छूट जाएगा। इस तरीके से यहाँ हमें जरूरत किस बात की पड़ती है कि हमेशा जो टब में मरकरी भरा हुआ है इसका ये लेवल मेन स्केल के जीरो पर सेट रहे, तो इसको हमेशा हमें सेट करना पड़ेगा। और उसे सेट करने के लिए हमने यहाँ क्या अरेंजमेंट दिया है, जो, अ, टब के साथ लेदर बैग कनेक्ट करके इसको हमने फ्लेक्सिबल बनाया और इस लेदर बैग के साथ बॉटम में हम एक स्क्रू अटैच कर देते हैं। इस स्क्रू को यूज करके हम इस वेसल में, इस टब शेप में जो हमारा वेसल है, इसमें मरकरी के लेवल को एडजस्ट कर पाएंगे, जिससे टब में मरकरी का लेवल मेन स्केल के जीरो पर ही हमेशा सेट रहे। इसी बात को मैंने यहाँ सबसे पहले एक्सप्लेन किया है। As we are going to provide a fix scale, so we need to adjust the mercury level. हमें मरकरी लेवल को एडजस्ट करना पड़ेगा टब में। For this purpose a screw is provided at the bottom, आप ये देख पा रहे हैं, by which we can adjust mercury level at the zero of the main scale.
A main scale graduated in millimeter is attached to the brass tube. जो हमने ब्रास का इसमें केस लगा दिया है, इसी केस के ऊपर हम एक मेन स्केल जिसमें मिलीमीटर के डिवीजन बने हुए हैं वो लगा देते हैं। अब फ्रेंड्स, हम स्क्रू की सहायता से यहाँ पे टब में जिसमें लेदर बैग भी अटैच्ड है, मरकरी के लेवल को हर बार मेन स्केल के ज़ीरो पर सेट करेंगे और हम सही ज़ीरो पे सेट कर पा रहे हैं। इसमें सहायता देने के लिए यहाँ पर एक आइवरी पॉइंटर भी लगाया जाता है। आप पॉइंटर जैसा देख पा रहे हैं। इसका काम क्या है कि इस पॉइंटर का जो लोअर पॉइंट है वो हमेशा टब के मरकरी लेवल को जस्ट टच करना चाहिए। क्यों? क्योंकि आइवरी पॉइंट का जो लोअर पॉइंट है वो मेन स्केल के जीरो से जस्ट सेम लेवल पर ही होता है। तो जैसे ही इस स्क्रू को हम रोटेट करते हैं, इसको रोटेट करने से ये लेदर बैग अप या डाउन होगा। लेदर बैग के अप या डाउन होने से ये मरकरी लेवल भी चेंज होता है। लेदर बैग ऊपर जाएगा तो मरकरी लेवल को ऊपर ले जाएगा, नीचे आएगा तो मरकरी लेवल को भी नीचे ले आएगा। तो हमें मरकरी लेवल कहाँ सेट करना है? जस्ट आइवरी पॉइंटर के लोअर पॉइंट को टच कर ले। जैसे ही टच करेगा, इसका मीनिंग ये हुआ कि ये जो मरकरी का लेवल है ये मेन स्केल के जीरो को टच कर गया। तो इस तरह से आइवरी पॉइंटर जो है वो मरकरी लेवल टब में एडजस्ट करने में हेल्प करता है। तो फ्रेंड्स, इतना अरेंजमेंट हो गया। अब हमें, हम चाहते हैं कि यहाँ हम ज़्यादा एक्यूरेट हाइट का मेजरमेंट करें, यानी जो मरकरी कॉलम है उसकी हाइट का मेजरमेंट ज़्यादा एक्यूरेट हो। और एक और चेंज यहाँ करेंगे। अभी तो हमने ट्यूब को इन्वर्टेड करके खड़ा करके सिर्फ दिखाया, इसको खड़ा करके जैसे ही हम इसे बैलेंस होने दें, एडजस्ट होने देंगे, तो आप जानते हैं कि यहाँ जो मरकरी का लेवल है वो थोड़ा सा नीचे आता है, जैसा simple Barometer में था, यानी ये लेवल थोड़ा नीचे आ जाएगा। और इसके अलावा यहाँ मेन स्केल के ऊपर ही इस जगह पर हम एक वर्नियर स्केल भी सेट करेंगे एक्यूरेट मेजरमेंट के लिए। जो मरकरी कॉलम है ट्यूब में उसकी हाइट के एक्यूरेट मेजरमेंट के लिए हम एक वर्नियर स्केल भी सेट करेंगे। और वर्नियर स्केल अब सेट करने के साथ ही हमारे Fortin's Barometer कंप्लीट हो जाएगा। तो आइए नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं और यहाँ देखते हैं। देखिए सारा अरेंजमेंट पहले जैसा हमने क्या किया कि जो मरकरी लेवल ट्यूब में है ये ऑटोमेटिक थोड़ा सा नीचे आ गया और जो मेन स्केल था उसमें ऊपर की तरफ ये देखिए हमने वर्नियर स्केल फिट कर दिया। वर्नियर स्केल के साथ भी एक स्क्रू प्रोवाइड किया जाता है। इस स्क्रू की सहायता से इस वर्नियर स्केल को मेन स्केल के ऊपर हम स्लाइड करा सकते हैं। स्लाइड कराना इसलिए भी ज़रूरी है जिससे हम सही पोजीशन पर स्केल को सेट करके जो मरकरी कॉलम की एक्चुअल हाइट है इसे एक्यूरेटली मेजर कर पाएं। और इसी बात को यहाँ मैंने लिख दिया, a vernier scale is fitted over the main scale for accurate reading. This scale can slide over main scale. For this purpose we use a screw attached to it. इस स्क्रू की सहायता से हम वर्नियर स्केल को मेन स्केल के ऊपर स्लाइड करा सकते हैं। तो अब एक पॉइंट और रह जाता है, कई बार हमें टेम्परेचर भी नोट करना पड़ जाता है, तो हम कैसे जानें कि टेम्परेचर क्या है उस समय में जब हम प्रेशर का मेजरमेंट कर रहे हैं। तो टेम्परेचर नोट करने के लिए Fortin's Barometer के अंदर ही यहाँ ब्रास केस के अंदर एक थर्मामीटर भी लगा दिया जाता है, जो कि नेक्स्ट स्टेप में थर्मामीटर के साथ मैंने Fortin's Barometer को कंप्लीट किया। यहाँ थर्मामीटर सेट कर दिया और Fortin's Barometer कंप्लीट हो जाता है। तो फ्रेंड्स स्टेप बाय स्टेप आप देख पाए यहाँ पे कि Fortin's Barometer का स्ट्रक्चर क्या होगा, और इस तरह से आप आसानी से Fortin's Barometer को ड्रॉ कर सकते हैं और उसके पूरे स्ट्रक्चर को एक्सप्लेन कर सकते हैं। और अब पॉइंट आता है कि हम Fortin's Barometer को यूज करके एटमॉस्फेरिक प्रेशर कैसे मेजर करेंगे। How to measure the atmospheric pressure by using Fortin's barometer. तो फ्रेंड्स जैसा simple Barometer था उसी फॉर्मूले का यहाँ बिल्कुल प्रयोग करना है। बस simple Barometer के कुछ Demerits को हमने रिमूव कर दिया है और उन Demerits को रिमूव करके हमने यहाँ जो जो अरेंजमेंट किए हैं उसे हम साथ के साथ डिस्कस करते आ रहे हैं और उसी बेस पर हम यहाँ पे एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर करेंगे। आइए हम देखते हैं कि हम किस तरीके से एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजर कर सकते हैं। To measure the atmospheric pressure using the Fortin's barometer, first of all we set the mercury level in the vessel by using bottom screw. ये जो हमारा ग्लास का वेसल है जिसमें लेदर बैग फिटेड है, उसके बॉटम पर लगे हुए स्क्रू को यूज करके इस वेसल में मरकरी के लेवल को सेट करना है, such that The mercury level just touches the bottom point of ivory pointer. क्यों? क्योंकि जैसे ही ये मरकरी का लेवल आइवरी पॉइंटर के बॉटम पॉइंट को टच करता है, इसका मीनिंग ये हुआ कि इस मरकरी लेवल ने जो हमारा मेन स्केल है उसके जीरो को टच कर लिया है, जिसे सेट करना कंपलसरी है। Then we note the main scale reading and the vernier scale reading for the top of the mercury column. यानी जो ग्लास ट्यूब है उसमें मरकरी कहाँ पर है, उस उसके लिए हम मेन स्केल की रीडिंग और वर्नियर स्केल की रीडिंग दोनों को नोट करते हैं। वर्नियर स्केल की रीडिंग हमें जब हम ले रहे हैं, यानी मेन और वर्नियर दोनों का यूज करके जब हम ग्लास ट्यूब में मरकरी कॉलम की हाइट मेजर करते हैं तो हमें ज़्यादा एक्यूरेट रीडिंग मिलती है। And the sum of the main scale and vernier scale reading gives the height of the mercury column in the tube. यानी जो हमने मेन स्केल रीडिंग नोट की और वर्नियर स्केल रीडिंग नोट की है, उन दोनों को ऐड कर देते हैं तो हमें ये जो ग्लास ट्यूब है इसकी कॉलम में जो मरकरी की हाइट है वो हाइट एच मिल जाती है। और आप जानते हैं कि जैसे ही ये हाइट एच मिल जाती है तो हम फॉर्मूला यूज करते हैं pressure is equal to H rho g, और एच रो जी से हमें एटमॉस्फेरिक प्रेशर मिल जाता है। एच यही कॉलम की हाइट है जो हमने मेजर किया, रो मरकरी की डेंसिटी है और small g acceleration due to gravity. तो फ्रेंड्स, इस तरीके से हम construction भी समझ सकते हैं Fortin's Barometer का, और हम उसे कैसे यूज करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर मेजरमेंट के लिए ये भी समझ सकते हैं। हमने ये भी देखा कि simple Barometer जो हमारे पास था उसमें क्या Demerits थी और उन Demerits को रिमूव करके हमने कैसे Fortin's Barometer बनाया, ये देखा आज के इस वीडियो में। फ्रेंड्स, यदि यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो इस चैनल को, इस चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तब तक के लिए thank you.